तुर्टेंट्स वेलकम टू मार्शल इंस्टिटूट और प्लास्ट वेल्थ की फिसिक्स में आज हम एक पहुत इंपर्टन टॉपिक करने वाले हैं जिसका नाम है कबैलिजन ओफ दी एमस ओफ तो सल्स दी पोटेंशिव मेटर तो बिटा बिशीकली जैसे की अमने पटा है कि पोटेंशिव मेटर हमने समझा था पिछली वीडियो में कि पोटेंशिव मेटर क्या करता है वो exact potential measure करने की कोशिश करता है एसके अंदर हम current 0 लेते हैं यानि की null point लेते हैं जिससे जाता कि हमारे पास potential meter से potential difference की value exactly find out की जा सकती है तो चलिए शुरू करते हैं कि कैसे हम दो सेट की EMF जो है वो find out कर सकते हैं compare कर सकते हैं किसके साथ potential meter के साथ अगर मैं द्यान से आपको याद करवाओ तो potential meter में के अधाब हमारे पास एक वायर होती थी यहां तो वह constantent की होती थी यहां वह मैगनमी की होती थी बिकॉज उनके कोई ना कोई resistance की comparative value conductor से ज़्यादा होती है और सबसे important चीज है कि यह जो वायर आपने यहां पर बनाई है यह से लेके बी तक ठीक है इस वायर का हमारे पास area of cross section uniform होता है और यहां पर हम जा करते होते थे यहां पर लगाते थे की यहां पर battery attach करते थे यहां पर लग जाता था हमारा रियो स्टैक्ट करेंट को मेजर करने के लिए हम यहां पर एक एमटर लगा देते इंच जैसे ही हम की इंसर्ट करें तो करेंट फ्लो न शूरू हो जाएं तो जब हम करेंट फ्लो करवाते थे एक बैटरी की यह आपका रियो स्टार्ड जिसे हम बेरियेबल रिजिस्टन्स बोलते हैं अब जब इसमें से करेंट फ्लो करता हुए अपने एक चीज़ का ध्यांग बेटा यहां पे रखना है कि जब करनफ फ्लो करता है तो करन्फ लो अगर इस पांट से इस पांट में जा कि अगर टोटल पोटेंशियल हमारे पास इन दोनों पॉइंट के बीच में है भी और लेंट ऑफ दिस होल वायर इस टेकन टो भी एल तो टोटल पोटेंशियल जितना इस लेंथ के कारण यहां पर ड्रॉप हो रहा है उसको कर डिवैड करोगे तो आपको मिल जाएगा पोटे कर रहा है कि जब हम इस पॉइंट के साथ एक स्टैंडेड एम एफ सेल अटाइच कर देतें अब स्टैंडेटी एम एफ सेल तो मैं आपको बताया था जिसकी एमेर चेंज ना हो और आपको पता हो और अगर हमें पता ही आ तो पर करने के जलूरत है ठीक है तो बेसी कली आप अब कोई भी सेल लगा सकते हो जिसके आपको यह मैं फाइंड आउट करनी है बहुत ज्यादा लेस्ट के साथ क्योंकि हमारे पास जो पोटेंशियो मेटर होता है इसके अंदर एक्जेक्ट वेल्यू ही आज़ती है तो यहां पर स्पोस्ट करोगे आपने जो सेल लिया उसकी एमफ थी एवन और यहां पर आपके पास दूसरा सेल भी अविलेबल है जिसकी एमफ है एटू ठीक है तो अब इन दोनों सेल्स की एमफ को हमने करना है तो बेर यूजिंग दी पटेंशियो मेटर तो वो बेटा कैस टूवे की के साथ टूवे की कुछ ऐसे की की होती है और गलवेनोमेंटर के साथ मारे पास एक मूवेबल कॉन्टेक्ट होता था जिसको मोलते थे जॉकी जैसे कि वह पैन की तरह होता है इस जैसे मेटैलिक निब टाइप स्ट्रक्चर जिसका इदर भी मैटल हा और अंदर मैटल होता है बस उसकी ग्रिप दी होती है एक वह करेंट लूज ना कर तो अगर मैं यहां पर इसका कनेक्शन इसके साथ मेंटेन कर देता हूं तो ईवन पंटेक्ट में आ जाएगा और जैसे ही ईवन पंटेक्ट में आता है तो हमारे पास यहां पर आप इसको स्लाइड कर यहां प्यारा है तो इसकी लैंथ हम ले लेते हैं एल बट इस सारे को करने से पहले मैं आपको एक बात जरूर बताओंगा कि अगर आप ने यह सारा सैटप लगाना है तो एक चीज दिमाग में जरूर रखने कि अगर इधर पॉजिटेव है यह मैं इसको ड्राइड बैटर करते हैं तो इसका मतलब क्या है कि इस बैटरी के करेंट आप नहीं उस करते हैं बट स्पैशल आपको यहां रखना है कि जब भी आपको इसका पॉजिटेव इधर वाली साइड है तो इधर भी पॉजिटिव होना चाहिए अगर आपका इधर सैल उल्टा लगा होगा तो आ अगलाग जगा पर आपको यहां पर करेंट मिल गया अपना जिए तो करेंट जीरो से हमें यह पता चल गया कि अब इतनी लेंख एल के दौरां इस बैटरी ने कितना प्रटेंशिल लूज किया था यह सिर्फ क्नेक्शन में टेंट करके देखने के लिए है कि हमारी एमस कितनी तो अगर हमारा करेंट जीरो हो जाता है किसी कॉinnट पर जो इसका मतलब क्या औहोंगा कि यहां पर पख़र्टनेशिल डिफिरेंस के बराबर था वी इस इकुल टू के इंटू ल चैनल क्या है जिस सर्केट के अंदर करेंट 0 ह investigate V V90 के बराबर आ da ici के बराबर यहां पर इवन की वैलिए इसके बराबर आ जाएगी देडा थो evilений वेडिट say 71 जोई तो हम एस लन्ट हम आ को मालेते हैं ठीके यहां पर भी यो मारा पूटेंशिल DROP होगा वो भी के के परेबर होगा ठीक है तो यह आगया हमारा इस इपोल टू के इंटो अब जैसे ही आप इससे कनेक्शन करते हो और इसके साथ जोड़ देते हो तो हमारे पास क्या होगा कि अब इस पॉइंट पे हमें अपना नहीं यानि कि अप्रॉक्सिमेटली एड़ लेंथ लेंथ लू जो की ब्लू पैंसे अब ल्टू तक हमारे सतना पोटेंशियल यहां पे जा रहा है उसको वैलियों ले लेते हैं वी टू इस इक्वल टू के इंटू अब जब मैंने इस बैटरी को कनेक्ट किया था और मेरा करेंट ह हो गया था जीरो ठीक है तो बेसिकली क्या होगा कि मेरे पास इटू की वैल्यू कि इसके बराबर आजाएगी वीटू के पराबर अब यहां पर के को हमाते हैं पोटेंशियल ग्रेडियों एक को टैंशियल है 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 को टैंशियल ग्रेडियोंट थैंट 101 अब कोटेंशियल आफे दिया का बिटा हंस्ट की टोटन के इसे ह्मारे पास न एब कि थे ग्रयां नहीं है प्लस-्पाइनस का नहीं है तो बश्ट टरीका यहीं है कि आप इंटो लोग टिवाइट धो तो नौ टेकिंग E1 by E2 अब E1 की value थी K into L1 के परापपर E2 की value थी K into L2 के परापपर K से कही गड़ जाएगा So E1 by E2 Will be equal to L1 by L2 So ये process की कारण आप जो है अपनी जो EMF है उसको direct length के component के साथ ही क्या कर सकते हो compare कर सकते हो So it is the way of comparing the EMF of the two cells using the potential data So बेटा सबसे important चीज यही है कि आपको ये पताना जी के potential gradient का है तो आपको कुछ नहीं करना 2 cells लगाने है So that कि अगर इदर positive है तो इदर भी आपने दोनों positive ही रखने है और ये वाला point of contact जो है वो common होना चाहिए अब जैसे ही आप E1 को connect करोगे तो आपने अपना null point डूड़ना है Null point डूडते समय है ये तो surety है कि मारा नीचे वाली battery का current नहीं यूज हो रहा current उपर वाली battery का यूज हो रहा तो आपने का करना है एवन को किसके बरापर ले लेना है जो potential difference आया होगा उसी तरीके से जब आप नीचे वाले cell के साथ इसको जोड़ोगे तो आपके पास दूसरे cell की जो है वो एमस आजाएगी इन दोनों को आपने जब divide किया तो case की cancel out हो जाएगा तो हमारे पास क्या मिल जाएगा E1 by E2 is equal to L1 by L2 तो यहां से यह तीर हो जाता है कि हमारे पास बीसी करी यहां पे नल पॉंटेट होना बहुत ज़ूरी है और different different legs पे different different EMFs मिल सकती है as comparative तो कि जितने भी cells आप लेलो तो जरूरी निए दो सेल्स की एमफ लेने हैं आप कितने भी एमफ जो है वो गल्पलिट कर सकते हो वा उसें potential meter सब्सक्राइब नेच्छ वीडियो वी डिसक्सिंग तो मेंजर देंटर्न रिजिस्टेंस उसेंग पोटेंचिमेटर तो तो तिल दें सेटियों सेटियों